बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar आज कैबिनेट की बैठक करने वाले हैं। होली से पहले होने वाले इस कैबिनेट बैठक को लेकर काफी उम्मीद लगाई गई है। यह बैठक आज बिहार विधानमंडल बजट सत्र के बाद शाम छह बजे मुख्य सचिवालय में रखी गई है। होली से पहले होने वाली इस बैठक में कई प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है। वहीं होली से पहले होने वाले इस कैबिनेट बैठक से बिहार के युवाओं को बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। बिहार सरकार राज्य में जल्द ही एक हजार पदों पर बहाली निकालने वाली है। यह बहाली ग्रुप डी स्तर पर की जाएगी। इसमें बहाल लोगों को करीब छब्बीस हजार रुपए तनख्वाह दी जाएगी। इसे लेकर विधि विभाग से मंजूरी भी मिल चुकी है। इसके साथ ही साथ अब इसे मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग भेजने की तैयारी की जा रही है। राज्य मंत्रिमंडल से मंजूरी मिलने के साथ ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। बहुत जल्द राज्य मंत्रिमंडल की मंजूरी मिलने की संभावना है। नियमावली को मंजूरी मिलने के तुरंत बाद मालियों की नियुक्ति शुरू हो जाएगी। इस नियमावली में नियुक्ति की उम्र सीमा, शैक्षणिक योग्यता, वेतन भत्ते, मेडिकल प्रमोशन, कार्यप्रणाली के संबंध में नियम आदि शामिल होंगे। इसके साथ ही साथ आज के कैबिनेट बैठक में शिक्षक अभ्यर्थियों को बड़ा तोहफा मिल सकता है और शिक्षक नियोजन के कई नियमावली पर मुहर लगाई जा सकती है। इसके साथ ही साथ अन्य विभागों के प्रस्ताव पर भी मुहर लग सकती है, जिसमें विभिन्न विभागों के अंदर नए पदों के सृजन समेत कई प्रस्ताव हो सकते हैं। इस बैठक को लेकर सभी को इसका इंतजार है कि सातवें चरण की शिक्षक नियुक्ति के लिए नई नियमावली कब आएगी। दरअसल बिहार सरकार के तरफ से 20 नवंबर 2019 को राज्य मंत्रिमंडल ने 1000 मालियों का अस्थायी पद सृजित करने की अनुमति दे दी थी। कोरोना संकट के कारण इसका काम धीमा रहा, लेकिन अब इसकी प्रक्रिया भी अंतिम चरण में है। साथ ही नियमावली के प्रारूप को विधि विभाग से मंजूरी भी मिल चुकी है। अब इसे मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग भेजने की तैयारी की जा रही है। राज्य मंत्रिमंडल से नियमावली को मंजूरी मिलने के साथ ही मालियों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.